हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लजीज फटाफट तैयार हो जाने वाला नाश्ता। ये नाश्ता जो मैंने बनाया है ना, इसमें आपको किसी भी तरह के ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी ज़्यादा इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। घर में जो हमारे चावल बच जाते हैं ना, उसी से हम ये टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। देखिए यहाँ पर ये मेरे पास है चावल, वन बाउल के आसपास ये चावल हैं बचे हुए, बने हुए चावल हैं। तो इनको मैंने डाल दिया है मिक्सर पॉट में। मिक्सर पॉट में डाल के इसमें थोड़ा सा पानी डाल के, आधा गिलास के आसपास पानी डाल के इसको हम बिल्कुल बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इतना इसमें मैंने पानी डाला है, ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा बाद में करेंगे पानी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से इसका ये पेस्ट तैयार हुआ है। इसको मैं इस तरह से दिखा देती हूँ देखिए। और उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे बाउल में। बाउल में निकालने के बाद इसमें जो काला काला दिख रहा है ना, ये लौंग है। तो जब हम चावल को भगाते हैं ना, तो तेल तो डलता ही है, साथ में इसमें लौंग जीरा भी डलता है। तो ये लौंग है जो पिस गई है चावल के साथ में, तो इसका भी टेस्ट आएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे टू बाउल, इतने जो मीडियम साइज़ के बाउल होते हैं ना, यानी कप के नाप से आप मीडियम कप होते हैं ना, वो दो कप ले लीजिए। तो यहाँ पर मैंने टू बाउल इसमें बेसन लिया है। उसके बाद इसमें एक छोटा सा ऑनियन चॉप करके डाला है। साथ में इसमें जो भी वेजिटेबल आपके घर में अवेलेबल हो वो डाल सकते हैं। यहाँ पर ये जो पीली वाली मिर्ची होती है ना, वो मैंने चॉप करके डाली है। साथ में यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च होती है उसको हाफ चॉप करके डाली है। और यहाँ पर एक टमाटर मैंने चॉप करके इस तरह से इसमें डाल दिया है। आप चाहो तो इसमें पत्ता गोभी भी डाल सकते हो, और भी जो वेजिटेबल आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें हम मसाले में ज़्यादा कुछ इसमें मसाले में ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पर हम हल्दी पाउडर थोड़ा सा डालेंगे, उसके नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। देखिए नमक है ना चावल में भी था, इसलिए नमक हिसाब से डालिएगा। उसके बाद इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है मैंने, आप चाहो तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, और ग्रीन चिली होती है ना चॉप करी, वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून सौंफ डाला है। आप चाहो तो इसमें अजवाइन या जीरा भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मुझे जीरा और अजवाइन के मुकाबले सौंफ का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने सौंफ ऐड करा है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा पानी हम बाद में करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पत्ती डाला है चॉप करा हुआ। उसके बाद इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा सा पानी डालते हुए। तो पानी आप इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करिएगा, आप इसका जो पेस्ट है ना कैसा तैयार हो रहा है वो देख लीजिए। तो ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है हमको। तो बस देखिए यहाँ पर इस तरह से इसको मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। उसके बाद हम इसको रख देते हैं एक साइड, और यहाँ पर हम गैस के ऊपर रख देते हैं पेन। आप चाहो तो कढ़ाई रख दीजिए, जो फ्लेट कढ़ाई होती है ना वो रख दीजिए, या फिर इस तरह का पेन यूज़ कर लीजिए। चारों तरफ तेल को हम अच्छे से फैला लेते हैं इसके ऊपर। इस तरीके से कम तेल में काफ़ी अच्छा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो बस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा हम इस पर बैटर डालेंगे और इस तरह से फैला देंगे। एक छोटा सा जो कटलेट का शेप होता है ना, उस तरह का दे देंगे इसको। तो बस यहाँ पर इस, मैं इस पर इस तरह से घोल डाल रही हूँ, इसको फैला रही हूँ छोटे से स्पून की हेल्प से।
यहाँ पर देखिए जो नाश्ता हम बना रहे हैं ना, ये बचे हुए चावल से बन रहा है। अधिकतर क्या होता है कि हम चावल जो बच जाते हैं उनको फेंक देते हैं, क्योंकि कोई भी नहीं खाता है बचे हुए चावल। जैसे सुबह के शाम बच गए, शाम के सुबह बच गए, तो आप इस तरह से नाश्ता बना सकते हैं। और हेल्दी भी है, वेजिटेबल इसमें ऐड है, तो बच्चों को हेल्दी भी रहेगा और बच्चे बड़े सभी इसको बहुत ही पसंद से खाते हैं, बहुत ही चाव से खाते हैं। तो बस यहाँ थोड़ा सा सिक जाता है ना, उसके बाद इसको हम पलट देते हैं। ऊपर जब ये थोड़ा सा ड्राई होने लग जाता है ना, दिख जाता है हमको कि थोड़ा सा ड्राई हो गया है, तो इसको हम पलट देंगे। और जब गीला रहता है ना, तब इसको बिल्कुल भी हाथ मत लगाइएगा, क्योंकि ये टूटने का डर रहेगा, क्योंकि कच्चा रहता है ना तो पलटने में नहीं आता है। तो बस इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पक जाता है, उसके बाद इसको हम इसको पलट देंगे और फिर से थोड़ा सा ऑयल डाल के चारों तरफ और इसको हम सेक लेते हैं। इस तरीके से इसमें ऑयल डालना है, ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, नहीं तो फिर इसमें क्या तेल भर जाएगा और फिर ये तेली तेली जैसा हो जाएगा। खाने में थोड़ा एक दो पीस ही आप खा पाओगे, ज़्यादा नहीं खा पाओगे। तो बस इस तरह से मैंने इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया है। देखिए गोल्डन, आप चाहो तो इसको और डार्क कर सकते हो। तो बस यहाँ पर आप इसको सॉस से खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है, चटनी से भी बहुत टेस्टी लगता है ये। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ।